आज आप सब तरह की योग देख रहे हैं। आप पावर yoga देखते हैं, हॉट yoga, कोल्ड yoga देखते हैं। क्या योग एक तरह से फैशन की चीज़ बन गया है या बस एक ऐसी चीज़ जिसे आप जिम में करते हैं और फिर पूरे दिन के लिए भूल जाते हैं?
देखिए, सबसे पहले योग बस एक अभ्यास नहीं है। लोग मुझसे पूछते हैं कि मैं हर दिन कितने घंटे योग का अभ्यास करता हूँ। मैं उन्हें कहता हूँ कि मैं 20 सेकंड योग करता हूँ, बस।
सच में?
हाँ, 20 सेकंड में मैं अपनी ऊर्जाओं को व्यवस्थित करता हूँ और दिन के लिए तैयार हो जाता हूँ। फिर मैं 20 घंटे काम करता हूँ।
सिर्फ 20 सेकंड करने से?
हाँ, मैं बस इतना ही करता हूँ। लेकिन इन 20 सेकंड तक आने के लिए आपने अपना पूरा जीवन इसमें झोंक दिया है, वो अलग बात है। अब सवाल पावर योग, हॉट योग वगैरह के बारे में है। देखिए, हमने बाजार की अर्थव्यवस्था को अपने जीवन का तरीका चुन लिया है। इसलिए नहीं कि ये सबसे अच्छी चीज है, बल्कि इसलिए क्योंकि बाकी सभी चीजें असफल रही हैं। तो जब आपने बाजार की अर्थव्यवस्था को चुना है, तो जो भी चीज लोकप्रिय होती है, कोई ना कोई उसके इर्द गिर्द छोटा सा बाजार बना लेता है। आप इसे रोक नहीं सकते। वैसे भी लंबे दौर में अच्छी गुणवत्ता ही राज करेगी।
आखिरकार।
आखिर में उसी का राज रहेगा। शुरुआत में जब ये लोकप्रिय हो रहा है, जब इसके बारे में बहुत उत्साह है, चारों ओर छोटे छोटे बिजनेस खड़े होंगे, ये चलेगा। लेकिन कुछ समय बाद गुणवत्ता ही राज करेगी। कुछ लोग हैं जो अच्छी बुरी चीज में फर्क नहीं कर पाते, वो कुछ भी खरीद लेंगे। आप इसके बारे में क्या कर सकते हैं? आप वो सब नहीं रोक सकते। इसके लिए हमें योग को दबाने की जरूरत नहीं है। कुछ गड़बड़ियां होंगी। जब आप कोई चीज इतने बड़े पैमाने पर करते हैं तो गड़बड़ियां भी होंगी। मेरा लक्ष्य, मेरी दृष्टि ये है, ये सिर्फ रूपांतरण के साधन हैं। रूपांतरण के साधनों को किसी गुरु या किसी संगठन या किसी दूसरी सत्ता के हाथों में नहीं होना चाहिए। ये हर इंसान के हाथ में होने चाहिए। हर इंसान। जैसे आज सभी के पास टूथब्रश है और उसकी वजह से उनके मुंह काफी हद तक साफ हैं, इसी तरह से हर किसी के पास रूपांतरण के साधन होने चाहिए। उन्हें पता होना चाहिए कि उन्हें अपने शरीर के साथ क्या करना है, अपने दिमाग के साथ क्या करना है। इसे हर किसी के जीवन का हिस्सा बन जाना चाहिए। इसके एक हिस्से के रूप में इस बार हम देश के तीस हजार स्कूलों के करीब दो करोड़ बच्चों तक जा रहे हैं, जो 10 से 16 साल की उम्र के बीच के हैं। उद्देश्य है इसे हर किसी के जीवन का हिस्सा बनाना। दांत ब्रश करने की तरह ही आपको पता हो कि अपने दिमाग के साथ क्या करना है, इससे पहले कि आप दुनिया में कदम रखें, ताकि आप वहां जाकर पागल ना हो जाएं।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया।